दोस्तों, अगर आप railway exam, NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सोल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, online Study Point subscriber के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपके लिए जनरल Science के इंपॉर्टेंट क्विज लेकर आया हूँ। आपके आने वाले जो एग्जाम्स है रेलवे के, NTPC Group D और उसके अलावा SSC एग्जाम, सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को Subscribe जरूर कर लें ताकि आपको ऐसे ही एग्जाम से रिलेटेड नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और शेयर कर दें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है हमारा, परमाणु में न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है और सिंपल भी है, तो इसका आंसर आपको पता है तो आप बता सकते हैं। अब हमारे साथ दोस्तों इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और लास्ट में अपना कमेंट सेक्शन में आंसर भी दे सकते हैं। तो आपको बताना है परमाणु में न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी। चलिए इसका सही आंसर बता देता हूँ, ऑप्शन बी है चैडविक, ठीक है। ठीक है, परमाणु न्यूट्रॉन की खोज किसके द्वारा की गई थी? चैडविक द्वारा 1932 में। कब? 1932 में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पानी के वाष्प में परिवर्तन को क्या कहा जाता है? पानी का जब वाष्प में परिवर्तन हो जाता है उसको क्या कहा जाता है? नेचुरल, फिजिकल, केमिकल या बायोलॉजिकल? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी फिजिकल, ठीक है। पानी के वाष्प में परिवर्तन को फिजिकल परिवर्तन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सी सबसे कठोर धातु है? आपको पता नहीं इनमें सबसे कठोर धातु कौन सी है? गोल्ड, आयरन, प्लेटिनम या सिल्वर, यानी सोना, आयरन, प्लेटिनम और रजत। इसका आंसर पता है तो बताइए। काफ़ी सिंपल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया रेलवे एग्जाम्स में। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी, प्लेटिनम जो है सबसे कठोर धातु है, ठीक है। हार्डेस्ट मेटल की बात करें तो वो है प्लेटिनम, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए क्वेश्चन फोर्थ है हमारा, इन दिनों पीले लैंप्स अक्सर सड़क के प्रकाश के रूप में उपयोग किया जाता है। इनमें से कौन सा इन दीपक में इस्तेमाल किया जाता है? इनमें से क्या उसके अंदर इस्तेमाल किया जाता है आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका आपको करेक्ट आंसर जल्दी से बताना है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका सोडियम, ठीक है, सोडियम। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा, निम्नलिखित उद्योगों में से किसमें एक अभ्रक एक कच्चा माल के रूप में उपयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन डी इलेक्ट्रिकल, ठीक है, विद्युत। क्वेश्चन सिक्स है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा एल्यूमिनियम के उत्पादन के लिए मुख्य रूप से प्रयोग किया जाता है? कौन सा एल्यूमिनियम के उत्पादन में मुख्य रूप से प्रयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन सी बॉक्साइट, ठीक है, बॉक्साइट जो है एल्यूमिनियम के उत्पादन में मुख्य रूप से प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन सेवन्थ है हमारा, शोल्डर करने वाली धातु में शोल्डर धातु किस मिश्रण, किस मिश्रित धातु की होती है? आपको बताना है कि शोल्डर करने वाली धातु में शोल्डर धातु किस मिश्रित धातु की होती है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन बी लीड, टिन और लीड। कि टिन और लीड में टिन रहता है 32% और 68% रहता है लीड। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, इनमें से किसमें कार्बन नहीं होता है? इनमें से किसमें कार्बन नहीं होता है? ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें सभी मतलब इनमें से कोई भी नहीं, सब में कार्बन होता है, हीरा, ग्रेफाइट और कोयला में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नाइन्थ है, निम्न में से कौन सा, अगला क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा ईंधन न्यूनतम वायु प्रदूषण फैलाता है? इनमें से कौन सा ईंधन है जो न्यूनतम वायु प्रदूषण फैलाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका दोस्तों ऑप्शन बी हाइड्रोजन जो है इनमें से न्यूनतम वायु प्रदूषण फैलाता है, ठीक है, हाइड्रोजन। अगला क्वेश्चन है, पानी के, पीने के पानी के शुद्धिकरण में किस गैस का उपयोग किया जाता है? बताना है कि पीने के पानी के शुद्धिकरण में मतलब किस गैस का उपयोग किया जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन बी क्लोरीन का उपयोग किया जाता है, ठीक है, क्लोरीन। क्वेश्चन इलेवेंथ है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो हंसने वाली गैस के रूप में प्रयोग किया जाता है, हंसाने वाली गैस। ऑप्शन है nitrous oxide, nitrogen dioxide, nitrogen trioxide, nitrogen tetroxide. Correct answer बताना है आपको, ऑप्शन ए नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक है, लॉफिंग गैस जिसको कहते हैं, लॉफिंग गैस के रूप में नाइट्रस ऑक्साइड को जाना जाता है। क्वेश्चन ट्वेल्थ है, नीला थोथा क्या है?
ये दोस्तों कॉपर सल्फेट, ठीक है, नीला थोथा क्या है? Copper sulphate. क्वेश्चन थर्टीन है, सभी कार्बनिक यौगिकों का मूल तत्व क्या है? सभी कार्बनिक यौगिकों का मूल तत्व क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कार्बन, ठीक है, सभी कार्बनिक यौगिकों का मूल तत्व क्या है? कार्बन है। क्वेश्चन फोर्टीन था इसमें, सिरके में कौन सा एसिड पाया जाता है? सिरके में कौन सा एसिड पाया जाता है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी एसिटिक एसिड, ठीक है, सिरके में एसिटिक एसिड पाया जाता है। क्वेश्चन फिफ्टीन था दोस्तों, एक कार के इंजन की नोकिंग के बचने के लिए कौन सी एंटी नोकिंग एजेंट के रूप में उपयोग किया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका ऑप्शन सी लीड टेट्राइथाइल, ठीक है, option C lead tetraethyl. Question sixteen है हमारा, निम्न में से कौन सा एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है? Thermosetting plastic, option B Bakelite, ठीक है, बैकेलाइट जो है एक थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, पेट्रोलियम के घटक को किस विधि से विलग किया जाता है? पेट्रोलियम के घटक को किस विधि से विलग किया जाता है? ऑप्शन सी आंशिक आसवन, ठीक है, आंशिक आसवन से। क्वेश्चन एटीन है, S I O H four क्या है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक एसिड है ये, ठीक है, एक एसिड। क्वेश्चन नाइनटीन है, निम्न में से कौन सा सकारात्मक ऑक्सीकरण प्रदर्शित करता है? तो N two O. Baking soda, baking soda इनमें से कौन सा है? तो N A H C O three, ठीक है, N A H C O three baking soda. Question number twenty one है, फेनॉल का उपयोग निम्नलिखित में से किस में किया जाता है? बैकेलाइट में, ठीक है, बैकेलाइट में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है, किस ग्रह का अक्ष पृथ्वी की तरह झुका हुआ है? इनमें से किस ग्रह का अक्ष पृथ्वी की तरह झुका हुआ है? तो मंगल ग्रह का, ठीक है, मंगल ग्रह, मार्स। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, ट्रांजिस्टर का आविष्कार किसने किया था? ट्रांजिस्टर का आविष्कार किसने किया था? बताना है आपको, ट्रांजिस्टर का आविष्कार किसने किया था? डब्ल्यू शाकले ने, ठीक है, W Shockley. Question number twenty four है, इलेक्ट्रोमोटिव बल प्रदर्शित करता है, तो ये प्रदर्शित करता है वर्क और एनर्जी, कार्य और ऊर्जा, ठीक है, इलेक्ट्रोमोटिव बल प्रदर्शित करता है कार्य और ऊर्जा। लास्ट क्वेश्चन है, हवा में ध्वनि की गति किससे प्रभावित है? तो वायुमंडलीय दबाव से।
एटमॉस्फेरिक प्रेशर से, ठीक है। हवा में ध्वनि की गति किससे प्रभावित है? वायुमंडलीय दबाव से, ठीक है दोस्तों। तो ये थे जनरल Science के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें आप। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।